हेलो गाइस, आप सभी को PRITI का प्यार भरा नमस्कार। आज हम बहुत ही आसान तरीके से बनाएंगे पाउच। तो उसके लिए मैंने फैब्रिक में बुकरम चिपका के ले लिया है और मेज़रमेंट लिया है 12.5 इंच बाय 10 इंच। अभी इसमें मैंने अस्तर नहीं जोड़ा है और अभी जो 12.5 इंच है वहाँ से इसे फोल्ड करेंगे और शेप दे देंगे। आप चाहे तो इसकी चौड़ाई लंबाई आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। और अभी जो जहाँ से हमने फोल्ड किया है ना, वो हिस्से से हमें ऊपर की तरफ जाते हुए 1 पे मार्क करना है, 1 इंच पे, और साइड से अंदर की तरफ जाते हुए 1.5 इंच पे मार्क करना है। ये देखिए, ये फोल्ड किया हुआ हिस्सा है और जो खुला हुआ हिस्सा है ना, वहाँ से हमें 1.5 इंच पे मार्क करना है। तो इस तरह से नीचे की साइड का हमें शेप दे दिया। अभी सेम इसी तरह से ऊपर की साइड हमें शेप दे देना है। तो साइड से अंदर की तरफ 1.5 इंच और ऊपर से नीचे की तरफ जाते हुए हमें 1 इंच पे मार्क कर लेना है। दोनों साइड हमें ऊपर की साइड यही नाप से मेज़रमेंट लेके मार्क कर लेना है। तो चारों साइड हमारे मार्क हो गए। अभी इसे हम कर लेंगे कट। कट करके हो गया। अभी सेम मेज़रमेंट का हमें लाइनिंग का पीस लेना है। मैंने जो नॉन वोवन की बैग आती है ना, उसका यूज़ किया है और इसे सेम मेज़रमेंट का कट कर लिया है। और अभी जिप ले लेनी है 7 इंच की और इसे सेपरेट कर लेना है। एक हिस्सा यहाँ पे उल्टा रख के स्टिच करेंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक, दूसरा हिस्सा यहाँ पे स्टिच करेंगे। सीधी साइड दोनों की बीच में रहेगी और हमें स्टिच करना है। बाद में जो जिप हमारी एक्स्ट्रा है ना, उसे हम कट कर लेंगे। इस तरह से दोनों साइड हमारी सेम मेज़रमेंट की है तो थोड़ी थोड़ी एक्स्ट्रा आई है। और अभी जो हमने लाइनिंग का पीस कट किया है ना, उसे इस तरफ रखते हुए यहाँ से लेके यहाँ तक और यहाँ से लेके यहाँ तक स्टिच कर लेना है। स्टिच करके हो गया। अभी इधर से हम इसे कर लेंगे सीधा। सीधा करने के बाद जिप के वहाँ से हमें स्टिच करना चालू करना है। तो पूरे पाउच को हम यहाँ से लेके यहाँ तक पूरे में सिलाई करके ये लाइनिंग का पीस इसमें जोड़ लेंगे। तो इस तरह से हमारा पीस जोड़ के हो गया और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कट कर लेंगे। और हाँ, जो जिप है ना, वहाँ पे हमें एकदम किनारे के ऊपर मशीन चलाना है, जिप पे हमारी सिलाई न आए इस तरह से। और अभी हम इसमें रनर ऐड कर लेंगे। रनर को ऐड करना है और निकाल लेना है और वापस से इसमें रनर हमें डाल लेना है ताकि हमारी जिप है ना वो लॉक हो जाए। ये देखिए, इस तरह से मैंने रनर भी डाल लिया। और अभी साइड में बेल्ट के लिए मैंने ये फैब्रिक लिया है टू बाय इलेवन इंच का। आप चाहें तो ये स्किप भी कर सकते हैं। और ये फैब्रिक को हमें डबल फोल्ड करते हुए स्टिच करके रेडी कर लेना है। तो इस तरह से ये रेडी हो गया। अभी जो जिप है ना, वहाँ पे इस तरह से हम इसके ऊपर रखेंगे और स्टिच करके इसे लगा देंगे। ये देखिए ये लग गया। दोनों हिस्से हमें लास्ट वाले इसमें जॉइंट करने हैं और इसके बाद अभी पाउच को हम उल्टा कर लेंगे और जिप को ऊपर की साइड पकड़ेंगे और यहाँ से लेके यहाँ तक और यहाँ से लेके यहाँ तक हमें स्टिच कर लेना है। स्टिच करके हो गया। बाद में नॉन वुवन की बैग की ही मैंने दो एक एक इंच की स्ट्रिप कट की है और यहाँ पे हम स्टिच करके इसे कवर करके लगा देंगे ताकि हमारे एक्स्ट्रा जो धागे हैं वो निकले नहीं, वो हो जाए। बाद में यहाँ पे हमें जो कॉर्नर कट किया है ना उसे इस तरह से पकड़ना है और स्टिच करते जाना है। तो चारों कॉर्नर पे सेम इसी तरह से हमें स्टिच करके इसे पैक कर लेना है और साथ-साथ में कवर भी कर लेना है। ये हो गया। और अभी पाउच को हम कर लेंगे सीधा, तो उसके जो कॉर्नर है वो अच्छी तरह से हम बाहर की तरफ निकाल लेंगे। तो ये देखिए हमारा ये पाउच बन के हो गया है रेडी। बस थोड़ी ही देर में ये पाउच बन के रेडी हो जाता है। और आपको मेज़रमेंट बता दूं तो ये 6.5 इंच इसकी चौड़ाई है और हाइट में ये 3.5 इंच है और ऊपर की साइड, नीचे की साइड और साइड चौड़ाई इसकी है 3 इंच। तीनों हमारी सेम मेज़रमेंट है। तो इस तरह से इसका फाइनल मेज़रमेंट है। आप ये पाउच ज़रूर ट्राई कीजिएगा, कैसा बनता है कमेंट करके मुझे बताइएगा। और ये पाउच कैसा लगा आपको वो भी कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय भारत।